इस वक्त की बड़ी खबर जनपत जालोन में पुलिस प्रसासन ने चलाया सराब चेकिंग अभ्यान अवैद्वा नगली सराब बेजने वालों के खिलाफ वी कड़ी कारवाई प्रसासन ने दिये सक्त आदेश समय से खुलें और बंध हों दुकानें सोसल टिस्टेंसिंग का भी रखें ध्यान आज पुलिस प्रसासन ने नकली वा अवैद्वा शराब के खिलाफ चेकिंग अभ्यान चलाया तहसीलदार बल्वाम गुपता एवं कोतवाल ओधायबान गौतम द्वारा नगर वा ग्रामीन शेत्रों में स्थित अंग्रेजी वा देशी सराब की एक दरजन से अधिक दुकानों का निक्षण किया गया तेसीदार ने निर्देश दिये कि सराब की दुकानों को निर्धारे समय पर ही कोलें और बंद करें अल्प वैसकों को कदापी सराब की विक्री ना की जाए साथी साथ सराब बेचने के बाद ग्राहक को वापस सराब वही ना पीने दें एवं दुकान के आसपास साफ सफाई की परस्ता दुरस्त रखें कोरोना गाइडलाइन का पाल्म करते हुए सोसल इस्टेंसिंग मेंटेंड करना एवं दुकान के बाहर सेनेटाइजेशन का ध्यान रखाना प्रसासन द्वारा जो निर्धारे दाम हैं उसी के अन्रू दुकानदार सराब की बिक्री करें प्रसासन ने सेल्समेनों को भी निर्देश दे दिये हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा बिक्री के लिए उपलब्द कराई जा रही सराब की ही बिक्री करें किसी अन्य प्रदेश अत्वा मिलावटी सराव की बिक्री की सूचना मिलती है तो कठोर कारवाई की जाएगी इस दोरान प्रसासन ने हदरुक सिरसाकलार सहाव आदी गाउं के साथ ये नगर में इस्तित देशी वांगरी सराव के ठेकों का रिक्षण किया सर जो सरकारी सराव की जाज की जा रही है किस विसाएपर जाज की जा रही है जाज की दोरान क्या पाया है माननी शासन का नदेश है कि किसी भी दता में अवरे तराव की बिक्री ना होने पाए इसके अलावा सराफ मेरे द्वारा और प्रभारी इंस्रेक्टराफ के दौरा दूताइब की जा रही है हम लोग यह सीजे देख रहे हैं कि दौगानों में वह भी माल देटा जा रहा है वो किसी भी प्रकार से नकली माल ना हो, किसी भी प्रकार की अवेटी सराफ की तुकाने, दियर की तुकाने, ठेका देशी तराफ की तुकानों की तचिम हम लोगों भरक ही लिए